नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel elite academy में। चलिए जी, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं लाइन इंटीग्रल। लाइन इंटीग्रल के बारे में डिटेल से समझेंगे, basic से समझेंगे, इसका CONCEPT क्या है, लाइन इंटीग्रल होता क्या है। देखिएगा, ये सभी डीएसएसबी हो या फिर kvs या nvs हो, ठीक है, जो इनमें tgt pgt का जो मैथ का पोर्शन होता है, मतलब जो मेन सब्जेक्ट होता है, देखिएगा यहाँ पे जो मेन सब्जेक्ट होता है वहां यहाँ से आपको एक या दो क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। और यदि आप GIC की बात करते हो, GIC या aashram pdhatii या एलटी ग्रेड की बात करते हो, तो यहाँ से आपको 100% क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा, ठीक है। तो चलिए लाइन इंटीग्रल को डिटेल से समझते हैं कि लाइन इंटीग्रल होता क्या है, इसका हम एग्जाम्पल पॉइंट ऑफ व्यू से क्या यूज है, इसको कैसे हम सोल्व करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जी, लाइन इंटीग्रल आप लोगों ने सभी ने ट्वेल्थ में डेफिनेट इंटीग्रल पढ़ा होगा। डेफिनेट इंटीग्रल देखिएगा, डेफिनेट इंटीग्रल का मतलब होता है कि उसमें आप जब कोई भी इंटीग्रेशन करते हो तो वहां पे आपको लिमिट दी गई हो, मतलब आपको जैसे आपने सिंपली एक मैंने फंक्शन लिया एफ एक्स, इसको हमने इंटीग्रेट किया और x की वैल्यू मैंने a से लेकर b तक आपको फिक्स करके दे दी कि आपको ये ही वैल्यू a, जो भी यहाँ पे रिजल्ट निकल के आएगा वो x की वैल्यू a से b तक जाएगी। देखिए ये a से b तक की यदि हम बात करते हैं तो ये किसी कर्व के अकॉर्डिंग होता है, अलोंग होता है, ठीक है। जैसे मान लिया जाए हमने यहाँ पे कोई भी एक कर्व बनाया, जो भी यहाँ पे फंक्शन होगा इस कर्व पर हम चले गए, लेकिन जो हमें यहाँ पे लिमिटेशन दी गई है, जैसे मान लिया जाए x इक्वल ए से लेकर कहां तक, x इक्वल बी तक, x इक्वल बी तक, तो जब हम लाइन इंटीग्रल निकालेंगे तो वो किसी कर्व के अकॉर्डिंग होगा और जहां पर लिमिटेशन दी गई होगी। बात क्लियर। देखिए इसकी डेफिनेशन की यदि हम बात करें तो डेफिनेशन जो होती है वो होती है any integral which is to be evaluate, ठीक है, अलोंग ए कर्व। मतलब जब हम एक कर्व के अकॉर्डिंग निकालते हैं तो उसको हम लाइन इंटीग्रल बोलते हैं। बात क्लियर। निकालते कैसे हैं देखिएगा, लाइन इंटीग्रल को डायरेक्ट ना पूछकर आपसे एक वर्ड देता है वर्क डन, ठीक है, आपको एफ दिया जाएगा जो भी आपका फंक्शन होगा, और आपसे पूछा जाएगा, जैसे मान लिया जाए आपको फोर्स देता है कि किसी पार्ट पर्टिकुलर पर, ठीक है, कोई फोर्स अप्लाई किया गया है और वो इस जो भी यहाँ पे बल, जो भी मतलब वस्तु रखी हुई है, इस वस्तु को ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक जाता है, ठीक है, अलोंग द कर्व, वो कर्व देगा कि किस कर्व के अलोंग जाना है। तो वहां पे जब हम इसको यूज करेंगे वहां पे आपसे पूछेगा वर्क डन बताइए, ठीक है। डायरेक्ट लाइन इंटीग्रल का क्वेश्चन ना देकर कभी-कभी वर्क डन पूछ लेता है। वर्क डन को भी हम लाइन इंटीग्रल की हेल्प से ही निकालते हैं। जो वर्क डन का सिंबल होता है, वर्क डन इक्वल टू होता है line integral C F dot D R. इसी को आप लाइन इंटीग्रल बोलते हो, इसी को आप क्या बोलते हो, वर्क डन बोलते हो। बात क्लियर? तो यहां पे हमें करना क्या है, यहां पे एफ की वैल्यू वो देगा और डी आर की वैल्यू आर होता क्या है, आर होता है, आर वेक्टर फॉर्म की बात यदि हम करते हैं तो आर इक्वल होता है X I plus Y J plus Z K. बात क्लियर? और यहां पे एफ भी आपको वेक्टर फॉर्म में देगा। वेक्टर फॉर्म में मतलब जैसे मान लिया जाए आपको एफ वन आई दे दिया प्लस एफ टू जे दे दिया प्लस एफ थ्री के यहां पे आपको दे देगा। तो फिर आपको करना क्या है, जब आप एफ डॉट डी निकालोगे तो यहां से देखिएगा, यहां से आपको निकालना है F dot sorry D R, ठीक है। देखिए आर इक्वल इतना है, तो जब आप यहां से डी आर निकालोगे तो यहां से डी आर की वैल्यू क्या आएगी, D X I plus D Y J plus D Z K, और इन दोनों की डॉट मल्टीप्लाई करने पर जो वर्क डन आता है निकल के, वर्क डन को हम लिख देते हैं line integral C F one D X plus F two D Y plus F three D Z. बात क्लियर? ये है लाइन इंटीग्रल, इसी को हम लाइन इंटीग्रल बोलते हैं, इसी को हम वर्क डन बोलते हैं। देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, जो भी tgt pgt का जो भी एग्जाम होगा वहां पे क्वेश्चन वर्क डन के नाम से आएगा। आपसे वर्क डन पूछेगा, एफ दिया जाएगा, आर दिया जाएगा, आपसे वर्क डन पूछेगा, ठीक है। तो आपको निकालना क्या है, वर्क डन ऐसे निकालना है। अभी हम कुछ एग्जाम्पल करेंगे, वहां से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ये मतलब क्वेश्चन पूछा कैसे जाता है और वर्क डन हम निकालेंगे कैसे। बात क्लियर? चलिए जी, हम सबसे क्वेश्चन के स्टार्ट करते हैं। चलिए, उम्मीद है लाइन इंटीग्रल आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन पहला देखिएगा, पहला क्वेश्चन है evaluate C F dot D R, ठीक है। देखिएगा ये बुक में जो दिया होता है या क्वेश्चन पेपर में जो दिया होता है, जहां पे डार्क एफ लिखा होगा, ठीक है, डार्क, एक जगह डार्क लिखा होता है, एक लाइट लिखा होता है। जो डार्क लिखा होता है वो होता है वेक्टर फॉर्म में, ठीक है, यानी कि जो डार्क लिखा होता है उसको आप वेक्टर पढ़ते हो, वेक्टर एफ, ठीक है। तो आपको निकालना है evaluate line integral F dot D R where F is equal to है x square i plus y cube j, ठीक है। एंड कर्व सी, जो कर्व सी है is the arc of the, is the arc of the parabola, parabola y is equal to x square, ठीक है, in xy plane, in xy plane from 0 0 to 1 1। बात क्लियर? देखिएगा इस टाइप से आपको क्वेश्चन मिलेगा, या आपसे इसका ना पूछकर यहाँ पे पूछ, मतलब ये सब चीजें दिया होगा, इतना ना देकर इसके स्थान पे दे देगा फाइंड वर्क डन, आपको दे देगा फाइंड वर्क डन, तो आपको वर्क डन निकालना है। तो देखिएगा आप, हम इसको जो इसी को लाइन इंटीग्रल बोलते हैं, इसी को वर्क डन बोलते हैं। तो चलिए इसको सोल्व कैसे करेंगे, देखिएगा यहाँ पे आपको सबसे पहले एफ और डी आर, डी आर यहाँ पे ये दिया गया है, ठीक है, मतलब आर डी आर जो आपको आर निकालना है, डी आर का मतलब जो जैसे मैंने अभी आपको लिखा था क्या, F one D X plus F two D Y plus F three D Z, ये लाइन इंटीग्रल होता है। बात क्लियर? एफ आपको यहाँ पे ये दिया गया है, ठीक है। अब देखिएगा तो यहाँ पे देखिएगा जब हम इसको सोल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, एफ की वैल्यू क्या है, ये एफ वन की वैल्यू होगी, ये एफ टू की वैल्यू होगी, ठीक है, ये एफ वन की वैल्यू होगी, ये एफ टू की वैल्यू होगी। तो यहाँ पे जो line integral C F dot D R equal क्या आ जाएगा, line integral C F one की वैल्यू है x square d x plus F two की वैल्यू है वाई क्यूब डी वाई। अब आपको ये फाइंड करना है, बात क्लियर, क्या फाइंड करना है, ये फाइंड करना है along the curve y equal x square. तो आपको यहाँ पे हमेशा जब इस तरीके से यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा, यहाँ पे आपको देखेगा दो वेरिएबल दिए गए हैं, तो इन दो में से एक वेरिएबल की वैल्यू आप यहाँ से पुट करोगे, जैसे ही उसकी वैल्यू पुट करोगे उसी के अकॉर्डिंग उसके डिफरेंशिएशन की भी वैल्यू पुट करेंगे। यहां से हम y की वैल्यू पुट करेंगे x स्क्वायर, लेकिन जब हम y की वैल्यू x स्क्वायर पुट करेंगे तो dy निकल के क्या आ जाएगा, टू एक्स डी एक्स आ जाएगा। अब बात आएगा, हमने y को x में तो चेंज कर दिया, लेकिन x की लिमिट क्या होगी, x की लिमिट क्या होगी, जीरो से लेके वन तक जाएगी। तो आप यहाँ पे जब सब कुछ वेरिएबल, एक वेरिएबल को दूसरे में चेंज कर दोगे तो लिमिट उसकी रखी जाएगी। तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो से लेके वन तक, x हमें चेंज नहीं करना, x square d x plus y cube, लेकिन y की हमें तो एक्स स्क्वायर वैल्यू रखनी है, तो ये आ जाएगा y की पावर सिक्स और इसके स्थान पर क्या आ जाएगा इंटू में टू एक्स डी वाई। बात क्लियर? चलिए जी, इसके बाद सॉरी डी एक्स, ठीक है, तो डी एक्स बाहर आ जाएगा, ये हो जाएगा line integral zero to one x square plus two x की पावर सेवन और डी एक्स, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा x। बात क्लियर? अब सिंपल आपको इसका इंटीग्रेशन करना है और वैल्यू पुट करनी है। तो जब आप इसका इंटीग्रेशन करोगे तो क्या आ जाएगा x cube by three plus ये बन जाएगा टू इंटू एक्स की एट बाई एट और वैल्यू आप पुट करोगे जीरो से लेके वन, ठीक है। तो जब आप यहाँ पे जीरो वैल्यू पुट करेंगे, इसको मैं इधर लिख देता हूं, यहाँ पे देखेगा जब आपने वन पुट किया तो ये आ जाएगा one by three plus two by eight, zero रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, बात क्लियर, जीरो रखेंगे तो जीरो हो जाएगा। इससे इसको मैंने कैंसिल किया, फोर आएगा, यानी कि one upon three plus one upon four, और इसको हम सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, एलसीएम लेने पर कितना आ जाएगा सात बटे बारह, सेवन अपॉन ट्वेल्व आपका आंसर होगा। बात क्लियर? तो यदि आपसे वर्क डन पूछेगा तो आपका आंसर क्या होगा, सेवन अपॉन ट्वेल्व। यदि आपसे लाइन इंटीग्रल पूछेगा, जैसे यहाँ पे पूछा गया है इवैल्यूएट द दिस, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी सेवन अपॉन ट्वेल्व। बात क्लियर? लाइन इंटीग्रल कुछ नहीं है, केवल लाइन इंटीग्रल का मतलब होता है कि किसी कर्व के अकॉर्डिंग हमें इंटीग्रल करना, ठीक है, यानी कि किसी कर्व के अकॉर्डिंग हमें इंटीग्रेशन निकालना। तो जैसे वहां पे जो लिमिट दी गई होगी, एक, एक लिमिट से लेकर दूसरी लिमिट तक हमें वैल्यू पुट करनी होती है। बात क्लियर? चलिए जी, उम्मीद है यहां तक बिल्कुल आपको अच्छे से सब कुछ समझ आया होगा। चलिए एक एग्जांपल और करते हैं। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आपसे पूछा गया है evaluate, evaluate integration of x dy minus y dx around, around the circle x square plus y square equal to one. आपको इसकी वैल्यू निकालनी है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए जी देखिएगा, जब कभी भी आपको सर्किल, मतलब आपको जो कर्व है वो सर्किल दिया गया है या इलिप्स दिया गया है, तो आप इसको पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करके तब करोगे तो कभी भी कोई गलती नहीं होगी, ठीक है। तो आपको याद रखना है, जो भी जैसे सर्किल का जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होता है वो होता है ये, यहाँ पे हम x इक्वल क्या रखते हैं a cos थीटा, और y इक्वल क्या रखते हैं a sin थीटा।
तो जो भी यहाँ पे आपको दिया गया हो उसको हम पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो उससे कभी भी गलती नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? देखिएगा यहाँ पे सर्किल दिया गया है, तो सर्किल जब आप निकालोगे, इसका एरिया निकालोगे, तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू जीरो से लेके कहां पर जाना है आपको, टू पाई तक। कहां तक जाना है, टू पाई तक। तो यदि आपको सर्किल वगैरह दिया गया है या इलिप्स दिया गया है तो आपको सबसे अच्छा तरीका ये होगा कि जो भी आपको दिया गया है उसको पोलर फॉर्म में कन्वर्ट कर लो। बात क्लियर? आपको निकालना क्या है, line, line integral x d y minus y d x. बात क्लियर? तो जब आप यहाँ पे वैल्यू पुट करोगे तो आपको x इक्वल ए की वैल्यू क्या है, a की वैल्यू यहाँ पे है वन, रेडियस इसकी क्या दी गई है वन, तो आपको लिखना होगा x equal cos theta and y equal sine theta. तो इसका मतलब क्या होगा, डी एक्स इक्वल क्या हो जाएगा, minus sine theta d theta, और डी वाई इक्वल क्या हो जाएगा, डी वाई इक्वल हो जाएगा कोस थीटा डी थीटा। ठीक है, पुट इन दिस, इसको आप फर्स्ट डाल लोगे, फर्स्ट में पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, इंटीग्रेशन x के स्थान पर आपको लिखना कोस थीटा और dy के स्थान पर लिखना into cos theta d theta minus y के स्थान पे क्या लिखना आपको, साइन थीटा, और डी डी एक्स के स्थान पर minus sine theta d theta. Sorry, चलिए जी, अब आप देखोगे ये क्या हो जाएगा, cos square theta minus minus, अच्छा हाँ यहाँ पे आपको थीटा की लिमिट भी रखनी है। थीटा की लिमिट क्या, जीरो से लेके टू पाई, तो लिमिट जीरो से लेके टू पाई। बात क्लियर? चलिए जी, प्लस ये क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा, और sine square theta cos theta की वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू वन, तो ये आ जाएगा line integral two pi one d theta, और वन का थीटा के अकॉर्डिंग इंटीग्रेशन करेंगे तो थीटा आएगा, और लिमिट है जीरो से लेके टू पाई, लिमिट क्या है जीरो से लेके टू पाई, तो आप डायरेक्ट लिमिट रख दीजिए टू पाई, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, टू पाई। बात क्लियर? चलिए जी, उम्मीद है आपको ये सब कुछ अच्छे से सब कुछ समझ आया होगा, क्लियर हुआ होगा। ठीक है, चलिए आगे कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। देखिए सबसे अच्छा क्वेश्चन है line integral, आपको निकालना है वर्क डन। ठीक है, आपको f दिया गया है, f इक्वल दिया गया है x square plus y square i minus two x y j curve C is the rectangle, is the rectangle in X Y plane, X Y plane bounded by, bounded by x, uh, bounded by y equal 0, x equal a, y equal b, x equal 0। तो आपको इससे बाउंडेड होने वाला जो रेक्टेंगल दिया गया है, फाइंड वर्क डन, ठीक है, आपको क्या निकालना है, वर्क डन निकालना है। चलिए जी, हम वर्क डन निकालते हैं। आपको करना क्या है, देखिए सबसे पहले यदि हम इस, इस कर्व को ड्रॉ करने की कोशिश करें, क्या है, एक रेक्टेंगल है, आपको लाइन इंटीग्रल निकालना है, ठीक है। लाइन इंटीग्रल क्या निकालना है, आपको निकालना है एफ डॉट डी आर, ये आपको निकालना है। लेकिन यहाँ पे जो कर्व है वो सिंगल कर्व नहीं दिया, आपको रेक्टेंगल का जो बाउंड्री है वो दी गई है, यानी कि आपको यहाँ पे चार कर्व दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं, चार कर्व दिए गए हैं, ठीक है। तो जब यहाँ पे आप चार कर्व दिए गए हैं तो आपको चारों को अलग-अलग करके निकालना पड़ेगा। बात क्लियर, चारों को क्या करना पड़ेगा, अलग-अलग करके निकालना पड़ेगा। कैसे, देखिएगा, यहाँ पे यदि मैं इसको ड्रॉ करता हूं, ये मैंने एक्स वाई प्लेन बनाया और यहाँ पे y इक्वल जीरो इसको बोलते हैं, x इक्वल ए यहाँ पे कोई होगा और y इक्वल बी यहाँ पे होगा और x इक्वल जीरो ये, यानी कि ये तो हो गया y equal zero, x equal zero, x equal a, y equal b। देखिएगा यहाँ पे आपको ये जो सॉल्यूशन करना है ये चार पार्ट में करना पड़ेगा। भाई चार लाइन है ना यहाँ पे, एक लाइन ये, एक लाइन ये और एक लाइन ये और एक ये, तो इन चारों के अकॉर्डिंग जब आप करोगे तो सबसे पहले इसको हमें जो यहाँ पे एफ डॉट डी आर निकल के आएगा वो आएगा क्या, integration x square plus y square d x minus two x y d y. यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। अब हमने इसको चार पार्ट में तोड़ा। जब हम यहां से यहां तक जाएंगे तो हम किस कर्व पर चल रहे हैं, y इक्वल जीरो पर। तो जब आप y इक्वल जीरो रखोगे तो dy क्या आ जाएगा, ऑलमोस्ट जीरो। बात क्लियर भाई, y इक्वल आपने जीरो किया तो dy इक्वल क्या आ जाएगा, जीरो। लेकिन यहाँ पे x की लिमिट क्या है, यहां से यहां तक x की लिमिट होगी, यहां पे जीरो है, यहां पर a है। तो पहले हम चले जीरो से लेके a तक, लेकिन इस पर y की वैल्यू जीरो, dy की वैल्यू जीरो, तो आपका बचेगा x स्क्वायर डी एक्स। बात क्लियर यहां तक। अब चलिए यहां पर प्लस अब हम चलेंगे इस लाइन के अकॉर्डिंग, जब इस लाइन पर चलेंगे तो यहाँ पे देखेगा ये क्या है, x इक्वल ए। आप यहाँ पे देखो x इक्वल ए, तो इसका मतलब dx इक्वल क्या, जीरो, dx इक्वल क्या, जीरो। अब यहाँ पे जब देखो हमने x चेंज कर दिया कांस्टेंट में, dx की वैल्यू हमने जीरो पुट कर दी, तो बचेगा क्या, y। y की लिमिट क्या है, y की लिमिट यहां से यहां तक, मतलब y की लिमिट है जीरो से लेके b तक, तो y की लिमिट क्या है, जीरो से b। dx जीरो तो कंप्लीट जीरो, क्या बचेगा, minus two a y d y. बात क्लियर यहां तक। अब चले गए हम इस लाइन के अकॉर्डिंग, तो इस लाइन के अकॉर्डिंग चले गए तो इंटीग्रेशन लिमिट कहां से देखिएगा, यहाँ पे है y इक्वल जीरो, तो y इक्वल जीरो तो d, sorry y equal b तो dy इक्वल जीरो। अब हमने y की वैल्यू b रखी, dy की वैल्यू जीरो रखी, तो लिमिट किसकी बचेगी, x की। लेकिन हम इधर चल रहे हैं, ठीक है, आपको डायरेक्शन सेम रखनी है, डायरेक्शन चेंज नहीं करनी। जैसे आप यहां से इधर जा रहे हो फिर इधर, तो अब इधर जाओगे तो इधर के लिए a से कहां पर पहुंचेंगे, जीरो पर, तो लिमिट होगी a से लेके जीरो। आपने dy की वैल्यू जीरो, ये कैंसिल, y की वैल्यू b, तो ये हो जाएगा x square plus b square d x. बात क्लियर। अब हम x इक्वल जीरो रखेंगे तो dx इक्वल dx इक्वल जीरो, बात क्लियर। अब देखिए x इक्वल हमने यहाँ पे जीरो रखा, ये कंप्लीट जीरो, हमने dx यहाँ पे जीरो रखा, कंप्लीट जीरो, तो प्लस में क्या आ जाएगा, जीरो। यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं। अब इसको हमें सोल्व कर लेना है, बात क्लियर। देखिएगा x स्क्वायर का integration x cube by three, limit zero to a plus, यहाँ पे plus minus minus two a constant, y की y square upon two, limit zero से लेके b प्लस यहाँ पे x cube by three plus b square x, और लिमिट क्या होगी, a से लेके जीरो। बात क्लियर। चलिए जी, अब हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर लेते हैं। हमने a रखा तो क्या बनेगा, a क्यूब बाई थ्री, क्या बनेगा, a cube by three plus minus two से टू कैंसिल, हमने b रखा तो क्या बनेगा, ए बी स्क्वायर प्लस में, प्लस में क्या आएगा, देखो जीरो रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, लेकिन माइनस करके नीचे की लिमिट रखेंगे तो ये आ जाएगा minus a cube by three और माइनस बी स्क्वायर ए। बात clear, minus b square a. तो देखिएगा यहां पे क्या बनेगा, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा a cube by three minus a b square minus a cube by three minus b square a, इससे ये कैंसिल, ये दोनों वैल्यू सेम, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा minus two a b square. यही आपका रिक्वायर्ड आंसर होगा। बात क्लियर? चलिए जी नेक्स्ट चलते हैं, एक क्वेश्चन और देखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। एफ इक्वल आपको दिया गया है three x square plus six y i minus fourteen y z j plus twenty x z square k, ठीक है। आपको निकालना है line integral f dot d r. जब आपको line integral f dot d r निकालना है, आपको ये जो लाइन स्ट्रेट लाइन दी गई है along the curve, C is a straight line, C is a straight line from zero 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 to one one one, ठीक है। आपको यहां से यहां तक ज-, जो स्ट्रेट लाइन जाएगी उसके अकॉर्डिंग आपको लाइन इंटीग्रल निकालना है। बात क्लियर? चलिए जी, जब आप यहाँ पे लाइन इंटीग्रल निकालोगे तो कैसे करेंगे, देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, उस कर्व का इक्वेशन निकालेंगे, क्योंकि यहाँ पे, अ, थ्री डी में है, ये थ्री डी में है तो थ्री डी में दो पॉइंट से होकर जाने वाली स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन क्या होता है, मैं उसको फॉर्मूला लिख देता हूं, x minus x one upon x two minus x one equal y minus y one upon y two minus y one equal z minus z one upon z two minus z one. बात क्लियर? चलिए जब हम इसके अकॉर्डिंग ये दो पॉइंट रखकर इक्वेशन निकालेंगे तो क्या बनेगा इक्वेशन, यहाँ पे इक्वेशन बनेगा x minus zero upon one, y minus zero upon one, z minus zero upon one. हमने मान लिया लेट टी, ठीक है, हमने टी इसको माना तो यहां से हमने निकल के आया x equal t, y equal t और z equal t, ठीक है। जब x इक्वल टी होगा तो dx इक्वल dt होगा, y इक्वल टी होगा तो dy इक्वल dt होगा, z इक्वल टी है तो dz इक्वल dt होगा। आपको निकालना है line integral f dot d r equal क्या होगा, line integral C three x square plus six y d x minus y z d y plus twenty x z square d z. बात क्लियर। अब आपको देखो इसमें जो t की लिमिट है वो t की लिमिट क्या होगी, जीरो से लेके वन तक। तो जब आप इस सब को t में कन्वर्ट कर दोगे तो लिमिट आ जाएगी जीरो से लेके वन। यहां पे देखेगा हमें t रखना है three t square plus six t minus ये भी t ये भी t, चौदह टी स्क्वायर प्लस ये भी t ये भी t, यानी कि ट्वेंटी टी क्यूब और ब्रैकेट के बाहर dt। बात क्लियर। चलिए जी अब हम इसका इंटीग्रेशन कर देते हैं, क्या आ जाएगा देखिएगा सिक्स टी का ये आ जाएगा six t square upon two minus ये ये फोर्टीन में से थ्री घटाएंगे तो क्या बचेगा इलेवन टी की फोर अपॉन फोर प्लस में क्या बचेगा ट्वेंटी टी की फोर अपॉन फोर, यहाँ पे थ्री बचेगा, सॉरी ट्वेंटी टी स्क्वायर है ना तो टी की थ्री अपॉन थ्री। बात क्लियर यहाँ तक। और लिमिट क्या है जीरो से लेके वन। अब देखिएगा यहाँ पे जब आप वन रखोगे तो ये वन बचेगा और जीरो रखोगे तो सब कुछ कैंसिल हो जाएगा। तो जब आप वन रखोगे तो ये वन रखने पर आ जाएगा क्या, हम इसको यहाँ पे कर लेते हैं, यहाँ पे देखिएगा जब वन रखेंगे तो क्या आएगा six upon two minus eleven upon three plus twenty upon four, ठीक है क्या बचेगा ट्वेंटी अपॉन फोर, ठीक है हाँ जी ट्वेंटी अपॉन फोर, ठीक है। <clears throat> देखिएगा इसको हमने थ्री लिखा, three minus eleven upon three plus ये क्या बच जाएगा फाइव, ठीक है। तो फाइव और थ्री क्या बचेगा eight minus eleven upon three, आठ तिया चौबीस माइनस ग्यारह अपॉन थ्री, चौबीस में से ग्यारह जाएगा कितना बचेगा तेरह अपॉन थ्री। तो यही आपका आंसर होगा। बात क्लियर। तो वर्क डन कैसे निकालते हैं, लाइन इंटीग्रल क्या होता है, ये हमें किसी लाइन के अकॉर्डिंग निकालना होता है। बात क्लियर। चलिए जी उम्मीद है यहां तक आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो लाइन इंटीग्रल क्या होता है, लाइन इंटीग्रल कुछ नहीं, लाइन इंटीग्रल वही होता है जो आप डेफिनेट इंटीग्रल निकालते आए हो। बस यहाँ पे आपको कर्व दिया होगा, यदि आपको टू डी या थ्री डी में दिया गया है तो आपको दो वेरिएबल है तो दो को एक में कन्वर्ट करना होगा और उसकी लिमिट रखनी होगी। तीन दिया गया है तो तीन को एक में रखना होगा, उनकी लिमिट रखनी होगी। ध्यान रखिएगा यदि कर्व सर्किल या फिर सर्किल दिया गया है या फिर इलिप्स दिया गया है, तो आपको क्या करना है, इनको पोलर फॉर्म में कन्वर्ट करके तब आपको सोल्व करना है, ठीक है। मैंने सभी का एक एक एग्जाम्पल लेकर आपको समझाने का प्रयास किया है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको सब कुछ अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। यदि आपको ये हमारा प्रयास अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, ठीक है। हम लोग यहाँ पे जो भी कंप्लीट करेंगे, हम सोचते हैं कि basic से डिटेल से समझाया जाए, ठीक है। जो भी जो भी आपका टॉपिक होगा, जो भी पॉइंट होगा, यदि आप उसको डिटेल में समझ लोगे तो उसको ईजिली, जल्दी से, फास्ट से वो सब चीजें प्रैक्टिस से आ जाती है। लेकिन यदि आपके basic ही समझ नहीं होगा तो आप उसको करोगे कैसे। चलिए जी, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. जब तक देखते रहिएगा Elite Academy.